वेलकम वेग गाइस एक बाप फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल में गाइस आप ये चश्मा देख रहे हूं देखिए इसकी क्या हालत यहां पर की है या तो कोई इस पर बेड़ गया या फिर किसी ने पेर रख दिया है तो देखिए कितना पूरा हुआ है इसके साथ विज लेंस एर्वेर अगर आपका एर्वेर नहीं है तो आप ट्राई ना करें तो वैसी से हम रिपीट प्लायर प्लायर से पकड़ के और इस्टीक को ज्यादा दम नहीं लगाना है हलका हलका जो लगागे सीधा करने की कोशिश करने दूसरी साइड फिर से यही गरेंगे ताकि प्रेशर ना पड़े और ग्लास ब्रेक ना हो इसलिए उस पर जो है रिपीट प्लायर से पकड़ ले थे यहां से स्टिक को सीधा गरने की कोशिश किया अभी थोड़ा बेंड है पूरा प्रोपर बेंड निका लेंगे तो पूरा उसको जब हम लेवल में ले आएंगे दोनों स्टिक को उसके बाद हमें जो है उसका पूरा बेलेंस ठीक करना होगा अभी यहां पर देखते हैं गाइस दोनों पूरा लेवल में आ गई है अब इसको थोड़ा टाइट करना होगा तो इसको लीचे की साइड दबाएंगे क्योंकि यह फेस वे भी काफी ज्यादा लूज हो गया है दबने की वज़े से तो दोनों को दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा इसको अंदर की साइड करेंगे तो वहां पर तो टाइट हो जाएगा तो यह गाईज एर एर अनब्रेकबल लेंसे इस वज़े से जो है यह बच्चे हुए है वरना कपका चुस्मा टूड़ ना कीया ताकि यह फेस पे जो है टाइक हो जाए फेस गीड़ेना बार बार लूज ना हो यहां पर कैस देखे हिए यह दोनों जो है एक के उपर एक नहीं आघे इसको बंद करने में तो यह एक के उपर एक आनी चाहिए तब इसका प्रॉपर बैलेंस होता है यहां पर भी भी बैलेंस थोड़ा सा उट है और हम इसे स्टिक बंद करके देखते हैं जब तो हमारी एक स्टिक जो नीचे वाली स्टिक होती है उसके सीधा पूरा उसके सीधा दूसरी वाली स्टिक जो है आनी चाहिए उसके उपर उसके लेवल में तो वही चीज देखिए यहां पर हम ठ आपको नहीं पता हो अच्छी बात है गई तरब यहां पर थोड़ा सा बेलेंस बी जो पहले आउट था वह फूरा ठीक हो जाए देखिए फूरा एकडम पूरा प्रोपर बेलेंस में आ गया उसका थोड़ा सा नोस्पेड बशेट करना है उसके बाद यह पूरा पहनने ला इसको हलका सा उठाना है वो आप देख लेजेगा अपने साबसे जो आपको लगे तो गाइस इस वीडियो में इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करें के वीडियो को लाइक जिनके